जिसका वर्णन हमें मच्चे पुराण में मिलता है एक बार राजा सत्यवरत प्रातह नदी में स्नान करने के पश्चात सूर्य देवता को अर्ग दे रहे थे कि तभी अर्ग देते हुए उनके हाथों में एक छूटी मच्चे आ गई हे राजन मुझे पुना जलमे मत्ता लेगा नदी में रहने वाली बड़ी मच्चलियां छोटी मच्चलियों को अपना आहार बना लेती है यदि आपने मुझे जलमे डाल दिया तो वो मुझे भी खाजाएंगी आप तो राजा है और राजा का कर्तबे तो रक्षा करना होता है इसलिए अब आप ही मेरी रक्षा कीजिए ए मत्से तुम भाई भी इतना हो मैं तुम्हे अपने साथ अपने राजबवन में ले चलता हूँ तुम वहाँ बिना किसी भाई के कुशलता से रहना परन्तु क्या आपकी राजभवन में मेरी लिए स्थान होगा? क्यों नहीं? मेरे राजभवन में तो अनेको नगर समा सकते हैं तुम तो मातरेक्प मच्षे हो, मैं तुम्हे अपने कमंडल में रख लेता हूँ राजा सत्यवरत उस मच्चे को अपने कमंडल में रख लेते हैं और कुछ शणों के बाद ही वो मच्चे कमंडल के आकार की हो जाती है राजन ये कमंडल मेरे लिए बहुत सुक्ष्म है आप मुझे किसी बड़ी स्थान पर रखे न ये कैसी विचुतर बात है तुम कुछ शणों में किस प्रकार इस कमंडल के आकार की हो गई राजा उस मच्चे को देख कर आश्चरे चकित रह जाते हैं वो अपने महल पहुँचकर उसे एक बड़ी पातर में रख देते हैं परन्तु वो मच्चे पुनह बड़ी होकर उस बड़ी पातर के आकार में बदल जाती है राजा पुनह उसे एक बड़ी पातर में रखते हैं परन्तु वो मच्चे पुनह उस पातर के आकार की हो जाती है राजन ये स्थान भी मेरे लिए परयाप्त नहीं है मुझे किसी ऐसी स्थान पर रखी जो मेरे लिए परयाप्त हो ये पात्र भी तुमारे लिए परयाप्त नहीं अब तो तुमारे लिए केवल एक विशाल सागर ही परयाप्त हो सकता है राजा सत्यवरत उस मच्चे को लेकर समुद्र में छोड़ देते हैं परन्तु उसके पश्चात जब उस मच्चे का आकार समुद्र जितना विशाल हो जाता है तब राजा समझ जाते हैं कि ये कोई मच्चे नहीं अफितु मच्चे की रूप में कोई अलाकिक शक्ती है ये मच्चे आप अवश्य ही कोई तिव्य शक्ती हैं जिसने किसी उद्देश्य से ये मच्चे रूप धारण किया है और आप किसी उद्देश्य से ही मुझे मिली हैं आप कृपा कर मुझे अपने आलोकिक रूप के दर्शन कराएं पता नहीं किस रूप में आगर नारायन मिले जाएगा निर्मल मन के दर्पन मेवर रांकि दर्शन पाएगा पता नहीं किस रूप में आगर नारायन मिले जाएगा निर्मल मन के दर्पन मेवर रांकि दर्शन पाएगा पठा नहीं किस रोप में आखर नारायन मिल दाएगा निर्मल्मन के दरपड मेवर राउं के दरशन पाएगा पठा नहीं किस रोप में आखर पठा नहीं किस रोप में आखर पठा नहीं किस रोप में आखर मैं आपके दर्शन पाकर धन्य हो गया प्रभू ए नारायन जब आपने इस धर्ती पर अफ्तार लिया है तो इसके पीछे आपका कोई ना कोई उदेश्य तो अवश्य ही होगा सत्य कहा सत्य व्रत हम तुमें जो भी कतन कहने जा रहे हैं तुम उसे बहुत ध्यान पूर्वक सुनना आज से ठीक साथवे दिन इस स्रिष्टी में विनाशकारी जल प्रले आएगी ये स्रिष्टी समुद्र में जल मगन हो जाएगी तीनों लोग जल में टूबने लगेंगे कब मेरी प्रेणा से तुम्हारे पास एक बहुत बड़ी नौका आएगी तब तुम सभी प्राणियों के सूश्म शरीरों को लेकर सब्त रिष्यों के साथ उस नौका में बैठ जाना और सभी प्रकार के धान्ने और और उश्रिधियों के बीजों को अपने साथ रख ले र जिससे की प्रलैकाल के परशाद तुम पुना जीवन का प्रारंब कर सको जब प्रचंड आंधी के कारण नाव डगमगाने लगेगी तब मैं ऐसी रूप में आकर तुम्हारी रक्षा करूंगा भगवान नारायन के कथनुसार राजा सतेवर्त सब्तरिशियों सभी प्राणियों के सुक्ष्म शरीरों और सभी प्रकार के धान्यों और आशधियों के बीजों को लेकर एक पहाड की चोटी पर चले जाते हैं और भगवान नारायन द्वारा प्रदान की उस नौका में सवार हो जाते हैं उसके बाद ठीक सातवे दिन पृत्वी पर भयंकर जल प्रले आ जाता है आकाश में बिजलियां कड़कने लगती है गरजते हुए मेगों से बड़ी ही भीशन वर्षा होने लगती है समुद्रों का जल सर बढ़ जाता है और समस्त संसार जल में मगन होने लगता है जब राजा सत्यवरत सहित सभी सप्तरिशी भगवान नारायन की स्तुती करने लगते हैं तब सर्व प्रथम भगवान मच्चे रूपी नारायन जल के भीतर निवास कर रहे दैत्ते है गरीव का अंत करने के लिए जाते हैं जहां सर्व प्रथम उनका सामना है गरीव के सेना पतियों से होता है जिनके मस्तक को भगवान मच्चे एक ही प्रहार से अपनी सुदर्शन चक्र से उनकी देह से विलक कर देते हैं उसके पश्चात भगवान मच्चे और दैत्त है गरीव के बी मत्से का सामना करने के लिए अपने समस्त बल का प्रयोग करता है परंतु वो दैत्य अधिक्षन तक प्रभू मत्से के आगे टिक नहीं पाता और भगवान मत्से अपने सुदर्शन चक्र से उसके शीश को उसके धर से अलग कर उसका अंत कर देते हैं और चारु वेद जिनने देत्य है गरीव ने ब्रह्मदेव से चुरा लिया था उन्हें है गरीव से मुक्द कर अपने भीतर समाहित कर लेते हैं देत्य हैं के वद्ध के पश्चात चल के अंदर से भगवान मत्से के साथ श्री शेशनाग जी परकट होते हैं स्वामी नारायन, जे नारायन, जे जे नारायन, नारायन हरी हरी स्वामी नारायन, नारायन हरी हरी तेरी लीला सबसे न्यारी न्यारी हरी हरी तेरी मही मा, तेरी मही मा, तेरी मही मा प्रभु है प्यारी प्यारी हरी हरी स्वामी नारायन, नारायन हरी हरी स्वामी नारायन, नारायन हरी हरी जिसका वर्णन हमें मच्छे पुराण में मिलता